हेलो दोस्तों अभी अभी यहाँ पर दिली एरपोर्ट की तरफ से एक अच्छी जानकारी शेर की गई है जिसमें की दिली एरपोर्ट ने ये जानकारी दी है कि करोना अबदी के दोरन दिल्ली एरपोर्ट ने एक नया रिकॉर्ड बना डाला है आपको बता दे कि मार्च 2020 में करोना आने के बाद यहां से एक दिन में सबसे अधिक यानि कि 1,88,000 डॉमेस्टिक और इंटरनेशनल यात्रियों ने दिल्ली एरपोर्ट पर लैंड और टेक मामलों का आना भी हो सकता है जिससे की लोग यहां पर लगने वाले लॉक्डाउन से बचनी के लिए दिल्ली एरपोर्ट से काफी मात्रा में ट्रेवल कर रहे हैं लेकिन एवेसंस एक्टर के जानकारों का यह मानना है कि करोना की यह नई लहर आभी तक इतनी खतरनाक नहीं लग रही है ऐसे में आप यहां पर यह लग रहा है कि एवेसंस एक्टर में यात्रियों की संख्या में बड़ोतरी होती ही जाएगी इसमें कमी होने की आवासंखा कम नजर आ रही है एवेसंस एक्टर का यह भी कहना है कि बच्चों की छुट्टियों के समय यात्रियों की स अशी जार से जादा लोगों ने टेक आफ और लेंडिंग किया है जो कि ये काफी अच्छी खबर है आपको बताते चले कि भारत में जो नए करोनवारिस के केसिस बढ़ रहे हैं इसको लेकर भारत सरकार के तरफ से भी ये जानकारी दे दे गई है कि जो करोनवारिस के केसिस बढ़ रहे हैं ये लॉंग टर्म के लिए नहीं है और ना ही भारत में इस नए करोनवारिस के केसिस को देखकर कोई लॉक्डाउन लगेगा तो जो लग भी भारत से दुनिया के दूसरे देशों में ट्रैवल करके जाना चाते हैं तो बहुत सभी लोग बिना किसी डर के आ आसानी से ट्रैवल कर सकेंगे